हेलो दोस्तों, वेरी गुड मॉर्निंग। आज 22 फरवरी है साथियों, देखेंगे हम 22 फरवरी का most important current affairs question. चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले जनरल नॉलेज की मास्टर पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा आपको, सभी एग्जाम के लिए, खासकर एसएससी एग्जाम के लिए पच्चीस रुपये की है। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है। हाल ही में Dada Saheb Phalke international film festivals awards में बेस्ट फिल्म का अवार्ड जो है किसको मिला है? द कश्मीर फाइल्स को मिला है साथियों। Dada Saheb Phalke international film festival में बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है द कश्मीर फाइल्स ने। ठीक है, आपको बता दें कि ये जो है दादा साहब फाल्के पुरस्कार सिनेमा क्षेत्र में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है और 2019 में इसको जो है रजनीकांत को दिया गया था, दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया था। <clears throat> ठीक है, रजनीकांत को। और यह पुरस्कार दादा साहब फाल्के की स्मृति में दिया जाता है, जिन्हें भारतीय सिनेमा का जनक माना जाता है। और उन्होंने पहली हिंदी फिल्म राजा हरिश्चंद्र बनाई थी, पहली हिंदी फिल्म थी राजा हरिश्चंद्र दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण है। दादा साहब इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में जो है 20 फरवरी को जो है आयोजित किया गया, इसमें कश्मीर फाइल्स को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। साथियों इसमें देखिए नोट कर लीजिएगा, दादा साहब इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल की बात हो रही है यहाँ पर, दादा साहब फाल्के अवार्ड की बात नहीं हो रही, दोनों अलग अलग हैं। तो इसमें जो द-, सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो बनी है इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में द कश्मीर फाइल, और बेस्ट जो अभिनेता का मिला है वो मिला है ब्रह्मास्त्र के लिए रणबीर कपूर को मिला है। ठीक है, <clears throat> और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री को मिला है आलि-, आलिया भट्ट को मिला है। ठीक है, तो ये चीज़ नोट कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट योगदान मिला है रेखा को, लेकिन दोनों का आप इन अंतर समझ लीजिएगा। दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार अलग है और दादा साहब फाल्के अवार्ड अलग है। ठीक है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत 1969 में हुई थी और पहला जो है किसको मिला था दादा साहब फाल्के पुरस्कार? देविका रानी रोरिक को मिला था। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सेकंड है साथियों, हाल ही में नीति आयोग का नया सीईओ किसको नियुक्त किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नीति आयोग का नया CEO B R V V R Subrahmanyam को जो है नियुक्त किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। नीति आयोग का full form national institution for transforming India, तो बी वी आर सुब्रमण्यम को नियुक्ति की मंजूरी, नीति आयोग के चौथे सीईओ होंगे और सुब्रमण्यम परमेश्वरन अय्यर का स्थान लेंगे जो दो साल के अवधि के लिए विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक नियुक्त हुए हैं। ठीक है, इससे पूर्व जो है सुब्रमण्यम भारत सरकार के पूर्व वाणिज्य सचिव रहे। नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी 2015 को हुई साथियों। इसका मुख्यालय नई दिल्ली के अंदर स्थित है। इसके अध्यक्ष नरेंद्र मोदी जी, ठीक है, प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी जो है नीति आयोग के उपाध्यक्ष है वर्तमान में। तो नीति आयोग के नए सीईओ, सीईओ कौन बन गए हैं? B we are इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट 2022 की देखेंगे। इसरो के नए चेयरमैन बन गए एस सोमनाथ। नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष जो हैं सुमन के बेरी, ठीक है। और नीति देखिए नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो जो है दोस्तों उसके महानिदेशक बने सत्यनारायण प्रधान। इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला है, चेस में भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो बन गए विघ्नेश एनआर जो है चेस में भारत के 80 ग्रैंड मास्टर, एट्टीथ ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, ठीक है। इन्होंने दोस्तों आपको बता दें कि जर्मनी इंटरनेशनल मास्टर इल्जा स्नाइलर को हराकर देश के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, ठीक है। <clears throat> हाल ही में आठवीं बार अंडर नाइनटीन एशिया कप कौन जीता? भारत। और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी दो हज़ार इक्कीस बाईस जीता है तमिलनाडु ने। बीसवां विजय हजारे ट्रॉफी जीता है हिमाचल प्रदेश ने। <clears throat> हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया गया? इक्कीस फरवरी को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस जो है मनाया गया है, ठीक है। तो आपको बता दें कि भाषाई और सांस्कृतिक विविधता के बारे में जागरूकता फैलाने और बहुभाषावाद की बढ़ावा देने के लिए 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है, ठीक है साथियों। आपको बता दें कि जो है इसका थीम था बहुभाषिक शिक्षा, शिक्षा को बदलने की आवश्यकता। तो आपको बता दें कि यूनेस्को ने इस दिवस की घोषणा उन्नीस सौ निन्यानवे में किसी सत्रह नवंबर को 2000 से जो है इसको आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। तो 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के रूप में जो है मनाया गया और इसका मनाने सुझाव कनाडा में रहने वाले बांग्लादेशी रफीकुल इस्लाम द्वारा दिया गया था। आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में किस देश ने 10 metre air pistol mixed team का गोल्ड जीता है? तो भारत ने आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में 10 metre air pistol mixed team का गोल्ड जीता है भारत ने, ठीक है साथियों। आईएसएसएफ इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन। तो इसमें जो है रुद्राक्ष बाला साहब पाटिल और नर्मदा नितिन वाली भारत की 10 मीटर एयर राइफल मिश्रित टीम ने गोल्ड मेडल जीत लिए हैं इसमें, ठीक है। प्रमुख खेल अवार्ड हम देखेंगे। महिला टी ट्वेंटी चैलेंज दो हज़ार बाईस कौन जीता? सुपरनोवा ने। आईसीसी महिला ओडीआई वर्ल्ड कप 2022 का खिताब कौन जीता था? ऑस्ट्रेलिया ने। चौदहवां under nineteen cricket world cup खिताब कौन जीता? भारत ने जीता है। अगला है वेदांता फॉक्सकॉन जेवी द्वारा भारत की पहली सेमीकंडक्टर फैसिलिटी किस राज्य में स्थापित की जा रही है? गुजरात के अंदर जो है भारत की पहली जो है स्थापित की जा रही है, ठीक है। <clears throat> हाल ही में कौन सा देश जी ट्वेंटी के अध्यक्ष रूप में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में स्थायी मिशन गोलमेज सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो भारत जो है दोस्तों ये संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में स्थायी मिशन गोलमेज सम्मेलन की मेजबानी करने वाला है, ठीक है। हाल ही में किसने दुबई में भारतीय पवेलियन का उद्घाटन किया है? तो पशुपति कुमार पारस ने हाल ही में दुबई में भारतीय पवेलियन का उद्घाटन किया है, ठीक है। तो भारत सरकार के खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री जो है पशुपति कुमार ने दुबई में इंडिया पवेलियन का उद्घाटन किया है। आपको बता दें कि <clears throat> ये जो है गल्फ फूड 2023 में इंडिया पवेलियन इससे बड़ा पवेलियन, सबसे बड़ा पवेलियन है।
हाल ही में उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? गोरखपुर के अंदर उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र जो है स्थापित किया जाएगा गोरखपुर हरियाणा में। <clears throat> गोरखपुर हरियाणा अणु विद्युत परियोजना जो है 700 मेगावाट क्षमता की दो इकाइयाँ हैं। इनमें से प्रत्येक जो है प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर स्वदेशी रूप से डिजाइन किए गए हैं। हरियाणा की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय हैं। <clears throat> हाल ही में गिनीज बुक में दुनिया की सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन के रूप में दर्ज किया गया। <clears throat> तो ये जो है पैंगोंग सो झील को जो है दुनिया की सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन के रूप में दर्ज किया गया है। लद्दाख में जो है ये फ्रोजन लेक मैराथन को पहली बार ऑफिशियली जो है Guinness book of world records में सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन के रूप में शामिल किया गया। समुद्र तल से जो है 4350 मीटर की ऊंचाई पर स्थित विश्व प्रसिद्ध पैंगोंग झील, इसका आयोजन बीस फरवरी किया गया था। लद्दाख की राजधानी लेह है, इसके उपराज्यपाल बी डी मिश्रा हैं। हाल ही में ओपी कोहली का निधन हो गया, वह कौन थे? पूर्व राज्यपाल थे ओपी कोहली, ठीक है, गुजरात के पूर्व राज्यपाल और बीजेपी के दिग्गज नेता का इनका निधन हो गया है, राजनेता थे ये, ठीक है। हाल ही में APJ Abdul Kalam satellite launch vehicle mission 2023 को कहाँ से लॉन्च किया गया है? ये पट्टीपोलम तमिलनाडु से जो है लॉन्च किया गया है ये, ठीक है। तो ये जो है APJ Abdul Kalam international foundation space zone India के सहयोग से Martin foundation APJ Abdul Kalam light satellite launch vehicle को जो है तमिलनाडु के पट्टीपोलम गांव से लॉन्च किया गया। हाल ही में किसके सम्मान में नेपाल में केसरी मुक्तिधाम मंदिर में घंटी लगाई गई है? जनरल बिपिन रावत के सम्मान में जो है नेपाल के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई। <clears throat> Nepal की राजधानी काठमांडू, पीएम पुष्प कमल दहल, राष्ट्रपति विद्यादेवी भंडारी और करेंसी नेपाली रुपया। और भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे जनरल बिपिन रावत जी, इनके जो है याद में घंटी लगाई गई है। इस पर भी रिवीजन कर लेते हैं। बाफ्टा अवार्ड में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है ऑस्टिन को। उनचासवां खजुराहो नृत्य समारोह मध्य प्रदेश में शुरू हुआ। मिजोरम राज्य के स्थापना दिवस 20 फरवरी को। भारतीय सेना और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास जो है दस्तलिक का चौथा एडिशन हुआ उज्बेकिस्तान, भारत उज्बेकिस्तान के बीच। और इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे यानी रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ का अठारहवां विश्व सुरक्षा कांग्रेस कहाँ हुआ? जयपुर में। फिलिप्स डोमेस्टिक अप्लायंसेस का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? नरसुनी। <clears throat> 2023 का जो है दिव्य कला मेला कहाँ हुआ? मुंबई में। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी अस्पताल एनएच ट्रस्ट के सीईओ कौन बने? मेघना पंडित। सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? अश्विनी वैष्णव ने। संयुक्त राष्ट्र सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता कौन करेगा? रुचिरा कंबोज। आज का सवाल, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है साथियों। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिए।